हेलो बच्चों, Blueprint Digital में आपका स्वागत है। मैं मोनिका, आपकी मैथ्स ट्यूटर। बच्चों, कल हमने स्टार्ट किया था जो पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन कैसे निकाला जाता है। इसमें लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी कि जो आकृतियाँ होती हैं जैसे घन, घनाभ, गोला, बेलन, अर्धगोला, उनका हम क्षेत्रफल और उनका आयतन हम कैसे निकाल सकते हैं। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे अगर इन आकृतियों को हम आपस में मिला दें और कोई और नई आकृति बने तो उन संयोजन आकृति का क्षेत्रफल और आयतन कैसे निकाला जाता है। पहले हम क्षेत्रफल के बारे में बात करेंगे, फिर हम आयतन के बारे में बात करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले I request you, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जो है कि जो संयोजन आकृति है उनका हम क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। तो इन्हें हम क्या करेंगे, एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मेरे पास एक एग्जाम्पल है। ये एक हमारे पास आकृति दी हुई है। अब आकृति आपको पहचाननी आनी चाहिए। हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस की थी कि हम कोन कैसे बनाते हैं, घन कैसे बनाते हैं, घनाभ कैसे बनाते हैं। तो अगर आप ये देखेंगे, ये जो नीचे वाला आकृति है ये एक क्या है, शंकु है, कोन है, और इसके जो ऊपर है ये एक अर्धगोला है। ठीक है, यानी कि अर्धगोले और कोन को मिलाकर एक आकृति बनी है और ये एक लट्टू की आकृति है। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि लट्टू पर रंग किए जाने वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए। जो लट्टू है हम उसकी जो बाहर की सरफेस जो है, जो बाहर का जो एरिया है उसी पे तो रंग कर पाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो शंकु है इसका हमें क्या निकालना है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, और जो अर्धगोला है उसका भी हमें वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। हमें इसका क्षेत्रफल निकालने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये कब आता है, जब हम अर्धगोले में का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं, या फिर हम कोन का, शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो जो उसके ऊपर एक वृत्त होता है उसके क्षेत्रफल को भी ऐड करते हैं। लेकिन लट्टू में हमें उसे ऐड करने की जरूरत नहीं है। तो हमें दोनों का, दोनों आकृतियों का वक्रीय, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हम इसमें निकालेंगे और उसे जोड़ देंगे तो हमें लट्टू का, पूरे लट्टू का जो बाहरी सतह है उसका क्षेत्रफल मिल जाएगा जिस पे हमें रंग करना है। ठीक है बच्चों, इसके अलावा हमें दिया हुआ है कि इसकी पूरी जो ऊंचाई है वो पाँच सेंटीमीटर है, जिसमें ये अर्धगोला भी है और ये हमारा शंकु भी है। इसके अलावा ये जो लंबाई है ये तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, और ये लंबाई शंकु के ऊपर जो वृत्त बनता है और अर्धगोले के ऊपर जो वृत्त बनता है उसकी क्या है हमारी व्यास है। ठीक है, तो इसकी हेल्प से हम त्रिज्या निकाल सकते हैं। ठीक है, अब त्रिज्या का यूज दोनों में ही होगा, शंकु में भी होगा और इसमें भी होगा। इसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल, इसका होता है टू पाई आर स्क्वायर. तो दोनों में हमें आर चाहिए। तो सबसे पहले तो हम त्रिज्या निकाल लेते हैं।
त्रिज्या आर क्या होगी इसमें, तीन दशमलव पाँच बटे दो सेंटीमीटर होगी, क्योंकि व्यास की क्या होती है, वो आधी होती है। ठीक है, अब हम निकालते हैं बच्चों कि जो हमारा आ, इसकी ऊंचाई कितनी होगी। देखो ये तो अर्धगोला है, तो अर्धगोले का अगर हम वक्रीय क्षेत्रफल निकालते हैं, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होता है बच्चों टू पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो टू पाई आर स्क्वायर यानी कि दो पाई का मान बाईस बटे सात, आर स्क्वायर यानी कि तीन दशमलव पाँच बटे दो और तीन दशमलव पाँच बटे दो, ये आ गया। अब हमें शंकु का निकालना है, तो हमें पूरी ऊंचाई पता है और हमें शंकु का जो क्षेत्रफल होता है वो फॉर्मूला होता है हमारे पास पाई आर एल, तो हमें एल चाहिए। शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई आर एल होता है, तो इसमें हमें एल चाहिए। तो एल इसकी हमें त्रिज्या तो पता है, त्रिज्या कितनी होगी, तीन दशमलव पाँच बटे दो होगी। अगर आप इस पे इस तरह से परपेंडिकुलर खींचते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एक समकोण त्रिभुज बनेगा। ये हमारी पाँच है पूरी, ठीक है, ये हमारी तीन दशमलव पाँच है, तो ये भी तीन दशमलव पाँच बटे दो, सॉरी त्रिज्या है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ऐसे त्रिज्या है तो ये भी त्रिज्या होगी, तो ये कितनी होगी हमारी तीन दशमलव पाँच बटे दो होगी। तो अगर आप पाँच में से इसे माइनस कर देंगे तो हमारी ये वाली डिस्टेंस निकल के आ जाएगी, ये ऊंचाई निकल के आ जाएगी। ठीक है, तो शंकु की ऊंचाई निकालते हैं। शंकु की ऊंचाई बराबर होगी बच्चों पाँच माइनस तीन दशमलव पाँच बटे दो, यानी कि दस माइनस पाँच बटे दो बटे पाँच, तीन दशमलव पाँच बटे दो, ये हो जाएगी छः दशमलव पाँच बटे दो सेंटीमीटर। अब हम, हमारे पास ये रेडियस है, ये ऊंचाई है और ये हमें निकालना है। इसे हम क्या कहते हैं, तिर्यक ऊंचाई एल कहते हैं। ये हमारे पास एक समकोण त्रिभुज बना, तो समकोण त्रिभुज में हम पाइथागोरस लगा देंगे। ठीक है, तो एल स्क्वायर बराबर होगा या एल बराबर होगा बच्चों under root H square plus R square. तो एच हमारे पास क्या है, छः दशमलव पाँच बटे दो का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर तीन दशमलव पाँच बटे दो का स्क्वायर। ठीक है, आप इनका स्क्वायर करेंगे, ये जो एक बटे दो है इनका स्क्वायर करेंगे तो एक बटे चार हो जाएगा, अंडर रूट से बाहर आगे एक बटे दो हो जाएगा। फिर आप छः दशमलव पाँच का जब स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा बयालीस दशमलव पच्चीस और तीन दशमलव पाँच का करेंगे तो बारह दशमलव पच्चीस आ जाएगा। इसे जब आप आगे हल करेंगे यह जाएगा एक बटे दो अंडर रूट चौवन दशमलव पाँच या एक बटे दो, जब इसे आप बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा बच्चों तीन सात दशमलव तीन आठ, और इसे जब आप हल करोगे तो तीन दशमलव आठ नौ, लगभग ये हमारा तीन दशमलव सात सेंटीमीटर के हो जाएगा। ठीक है, तो ये एल निकल के आया। हमें क्या चाहिए, हमें उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए। तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होगा बच्चों पाई आर एल, यानी कि बाईस बटे सात, आर है हमारे पास तीन दशमलव पाँच बटे दो और एल हमने अभी निकाले तीन दशमलव सात। अब हम इसका क्या निकालेंगे, दोनों का क्षेत्रफल निकालेंगे और उसको ऐड कर लेंगे। जो हमने अभी निकाला है अर्धगोले का क्षेत्रफल निकाला है, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और हमने शंकु का निकाला है, इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे तो हमारे पास ये इस क्षेत्र का क्षेत्रफल आ जाएगा जिस पे हमें रंग करना है। ठीक है, तो लट्टू का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि दो गुना बाईस बटे सात गुना तीन दशमलव पाँच बटे दो, तीन दशमलव पाँच बटे दो प्लस बाईस बटे सात, तीन दशमलव पाँच बटे दो, तीन दशमलव सात। इसे हम आगे हल करेंगे बच्चों, इसमें से कॉमन ले लेते हैं। एक तो बाईस बटे सात कॉमन आ जाएगा, तीन दशमलव पाँच बटे दो कॉमन आ जाएगा। ठीक है, तो अंदर हमारा बचेगा इसमें तीन दशमलव पाँच बटे दो प्लस तीन दशमलव सात। आप इसे जब सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद आपके पास आएगा ये तीन नौ दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, हमने निकाला टू पाई आर स्क्वायर और पाई आर एल। तो जब आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो इसमें से कुछ कॉमन लेंगे, जो कॉमन आ जाएगा तो पाई कॉमन आएगा, आर कॉमन आएगा, बाकी जो हमारा बचा हुआ है उसे आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा उनतालीस दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस लट्टू का जो पूरा बाहरी सरफेस है उसका क्षेत्रफल उनतालीस दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, जिस पे हमें रंग करना है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमें इनका क्षेत्रफल निकालना है। कुछ और आकृति देखते हैं और उनका क्षेत्रफल निकालते हैं। बच्चों हमारे पास दूसरा क्वेश्चन है, इसमें हमें ये आकृति दी हुई है। अब आकृति में हमें एक ही आधार पर दो शंकु बनाए हुए हैं जो दोनों एक दूसरे से जुड़कर एक संयोजन आकृति बना रहे हैं। ठीक है, मतलब एक ही हमारे पास शंकु है और ये हमारे पास ये शंकु है और दोनों का आधार जो है वो एक ही है, ये यानी कि इनकी जो माप होगी वो भी एक ही है। और इसमें हमें दिया हुआ है कि अगर हम यहाँ से यहाँ तक का देखें तो जो हमारे पास पूरी लंबाई है वो तीस सेंटीमीटर है और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लंबाई होगी वो हमारे पास सोलह सेंटीमीटर है। ठीक है, तो इनकी मदद से, इन दोनों डाटा की मदद से हम क्या निकाल सकते हैं, इनकी त्रिज्या और ऊंचाई निकाल सकते हैं। ये शंकु दोनों समान माप के हैं, इनकी जो त्रिज्या है और इनकी जो ऊंचाई है वो बराबर है। ठीक है, अब ये पूरी तीस की है तो तीस का आधा क्या होगा, पंद्रह, यानी कि इस केंद्र से लेके यहाँ तक की ऊंचाई कितनी होगी, पंद्रह सेंटीमीटर होगी। इस शंकु की भी और इस शंकु की भी, मतलब तीस, पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर आपस में मिलकर कितना बना रहे हैं, तीस सेंटीमीटर बना रहे हैं। अब ये हमारे पास सोलह है। अब ये सोलह एक तरह से क्या है हमारे पास, ये जो बीच में हमारा वृत्त बन रहा है इसका व्यास है, तो इसकी त्रिज्या कितनी होगी, आठ, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी आठ होगी और यहाँ से यहाँ तक की भी दूरी आठ आठ होगी, यानी कि जो त्रिज्या होगी शंकु की वो आठ सेंटीमीटर होगी, ऊंचाई जो है वो पंद्रह सेंटीमीटर होगी। ठीक है, अब हमें इसका क्या निकालना है, इन पूरे जो एरिया है, ये बाहर का जो पूरा एरिया है जो दो शंकु को मिलाकर बना है उसका क्षेत्रफल निकालना है। तो उसके लिए हमें इस वृत्त के क्षेत्रफल की तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तो दोनों जब हम मिलाएंगे तो वो तो अंदर हो जाएगा उसके, तो हमें बाहर वाली जो सरफेस है, बाहर वाला जो पृष्ठ है उसका क्षेत्रफल चाहिए, यानी कि हमें इस शंकु का भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए और इसका भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए। तो क्या होता है वो pi R L, pi R L, pi R L दोनों को हम प्लस कर देंगे तो दोनों शंकुओं का हमारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल जाएगा। ठीक है, तो इसे हम कैसे करेंगे, संयोजन आकृति का, संयोजन आकृति का क्षेत्रफल बराबर होगा दोनों शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, मतलब पाई आर एल और पाई आर एल। अब इसमें जो आर है वो दोनों में बराबर है। ठीक है, एल हम निकालेंगे, एल हम कैसे निकालेंगे, ये हमारे पास ऊंचाई है, ये हमारे पास त्रिज्या है, तो ये हमारे पास एक त्रिभुज बन गया है, कैसा, समकोण त्रिभुज बन गया है। तो समकोण त्रिभुज में हम क्या लगा सकते हैं, पाइथागोरस लगाएंगे। ठीक है, तो ये क्या है बच्चों, हमारी एल है, यहाँ से यहाँ तक ये एल है, तिर्यक ऊंचाई से हम कहते हैं। तो एल क्या होगा हमारा, under root H square plus R square. H है हमारे पास पंद्रह सेंटीमीटर, इसका स्क्वायर और आठ का स्क्वायर, पंद्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ पच्चीस प्लस अट्ठो अट्ठू चौंसठ, यानी कि अंडर रूट दो सौ उनासी, और ये जो हमारा अंडर रूट होगा वो होगा सत्रह का। तो एल जो निकल के आई है वो हमारी सत्रह सेंटीमीटर निकल के आई है। अब जो एल इस इस शंकु की होगी वही एल इस शंकु की भी होगी, क्योंकि दोनों माप में कैसे हैं, बराबर है। इसलिए हम pi R L plus pi R L को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, दो गुना पाई आर एल, कि एक शंकु की हम क्षेत्रफल निकाल लें और दूसरे से उसको गुना कर दें तो दोनों का निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो कैसे करेंगे इसे अब, दो गुना पाई यानी कि बाईस बटे सात, आर मतलब आठ और एल हमने अभी निकाली है सत्रह सेंटीमीटर। ठीक है, इसे अब हम हल करते हैं। आपस में जब इन्हें हम गुना करेंगे तो ये आएगा पाँच नौ आठ चार बटे सात और इसे हम इसके भाग देंगे तो ये आएगा आठ चार आठ पाँच चार दशमलव आठ पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इन दोनों शंकुओं का जो सबसे बाहर वाला पृष्ठ है उसका जो क्षेत्रफल है संयोजन आकृति का वो ये आएगा। ठीक है, हमने एक शंकु का निकाला दूसरे और दूसरे से गुना कर लिया तो दोनों शंकु का आ गया है। दोनों शंकु क्योंकि माप में एक जैसे हैं, उनकी त्रिज्या भी एक है आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर और जब हमने एल निकाला तिर्यक ऊंचाई निकाली सत्रह सेंटीमीटर। तो जो माप एक शंकु की है वही माप दूसरे शंकु की है और आधार इनका कैसा है बच्चों, एक जैसा है। ठीक है, और क्वेश्चंस करते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, मयंक ने ये एक स्नानागार बनाया गया है, पक्षियों के लिए बनाया है अपने गार्डन में, जो नीचे से हम इसकी आकृति जो है एक बेलन की है और इसके ऊपर एक अर्धगोलाकार शेप का बर्तन रखा हुआ है। तो हमसे पूछा है कि इसका हमें क्या बताना है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बताना है। तो इसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा, जो ये हमारे पास बेलन जैसी आकृति है इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और जो हमारा पास अर्धगोला है उसका क्षेत्रफल, दोनों को हम जोड़ लेंगे तो हमारी जो पूरी आकृति बनी है स्नानागार की, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल जाएगा। अब इसमें हमें एक तो दिया हुआ है त्रिज्या तीस सेंटीमीटर त्रिज्या, तो ये अर्धगोले की त्रिज्या भी बराबर मतलब उतनी ही होगी और जो हमारा बेलन है उसकी त्रिज्या भी उतनी होगी, क्योंकि आकृति जो माप है वो दोनों की एक है। इसके अलावा ऊंचाई दी गई है एक दशमलव चार पाँच मीटर, किसकी, बेलन की ऊंचाई दी गई है। तो ये सेंटीमीटर में ये मीटर में है, तो पहले तो हम इसे एक ही इकाई में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारे पास एक सौ पैंतालीस सेंटीमीटर बेलन की ऊंचाई। अब निकालते हैं, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा बेलन का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल। अब जो हमारे पास बेलन है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर एच, ठीक है, और जो अर्धगोला है उसका होता है टू पाई आर स्क्वायर. इसमें से हम टू पाई आर कॉमन लेंगे, अंदर हमारे पास क्या बचेगा, एच प्लस आर बचेगा। दो पाई का मान बाईस बटे सात, आर है हमारे पास तीस और एच है हमारे पास एक सौ पैंतालीस प्लस तीस। आप इसे हल करेंगे, ये हो जाएगा हमारे पास बच्चों चवालीस गुना तीस बटे सात इसे आप जब जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास एक सौ पिछहत्तर। और इसे हल करने पर आपका जो आंसर आएगा वो आएगा तीन तीन ज़ीरो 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 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आप अगर इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो तीन सौ तीस मीटर स्क्वायर आ जाएगा, जो क्या होगा हमारा इस पूरी आकृति का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। ठीक है, अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस जो हमारा बेलन है उसका क्षेत्रफल, हमने दोनों को जोड़ दिया, मान रखा और सॉल्व कर दिया। ये जो क्षेत्रफल निकल के आया हमारे पास 330 मीटर स्क्वायर, ये इस जो हमारा पक्षी स्नानागार है उसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकल जाएगा। बच्चों ये जरूरी नहीं है कि हर बार जो आकृति है वो बाहर से ही एक दूसरे से मिलकर संयोजन आकृति बनाए, ऐसा भी हो सकता है कि एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति दी हुई हो। जैसे इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये हमारे पास एक घन है और घन घन वो होता है जिसकी प्रत्येक भुजा एक जैसी होती है, लंबाई बराबर चौड़ाई बराबर ऊंचाई होती है, और वो है हमारे इसमें चौदह सेंटीमीटर। इस घन में अंदर एक शंकु बनाया हुआ है, तो इसमें पूछा गया है कि इसमें अधिकतम कितनी बड़ी माप का शंकु जो है वो बनाया जा सकता है कि जो उस घन में बिल्कुल फिट बैठे। ठीक है, तो हमें ये शंकु घन दिया हुआ है और शंकु दिया हुआ है। हमसे पूछा क्या गया है, सबसे पहले हमसे पूछा गया है जो शंकु का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। जो इसके अंदर शंकु है जिसकी जो बिल्कुल इस आकृति में फिट है उसका हमें क्षेत्रफल निकालना है। फिर शंकु को काट कर निकाल लेने के बाद हमने इसमें से शंकु को बाहर निकाल लिया है, तो बाद में जो ठोस हमें बचा है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो देखो ये हमारी चौदह सेंटीमीटर है, तो जो शंकु बनेगा उसकी उसका भी जो नीचे जो पूरी व्यास होगा वो चौदह सेंटीमीटर होगा। ठीक है, क्योंकि वो उसमें प्रॉपर बैठ रहा है। अगर ये नीचे की सतह है तो जो शंकु है वो इस तरह की माप का है, तो इसकी जो त्रिज्या होगी शंकु की वो कितनी होगी, अगर ये केंद्र है पूरा व्यास तो ये चौदह सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या होगी सात सेंटीमीटर। ठीक है, अब ऊंचाई कितनी होगी, क्योंकि ये घन में बिल्कुल फिट है तो इसकी ऊंचाई और घन की ऊंचाई बराबर होगी, तो वो कितनी होगी बच्चों, चौदह सेंटीमीटर, क्योंकि घन की प्रत्येक भुजा कितनी है, चौदह सेंटीमीटर। तो शंकु की हमें दो माप मिल गई, त्रिज्या मिल गई, ऊंचाई मिल गई। जब हम इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, अब देखो इसमें बात की गई है शंकु का हमें ना संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। संपूर्ण का मतलब ये ऊपर का सारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस वृत्त का क्षेत्रफल। ठीक है, तो पहला हमारे पास है शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है pi R L plus pi R square. ठीक है, इसमें से आप पाई आर कॉमन लेंगे तो एल प्लस आर, ये फॉर्मूला हमारा बनेगा इसमें। अब इसमें हमें एल चाहिए, अब ये हमारे पास ऊंचाई है, ये त्रिज्या है, ये हमारे पास एक समकोण त्रिभुज बनेगा, एल हमारे पास ये होगी। ठीक है, तो एल तिर्यक ऊंचाई, शंकु की जो तिर्यक ऊंचाई है, तिर्यक ऊंचाई एल बराबर होगी under root H square plus R square. H है हमारे पास चौदह का स्क्वायर और आर है हमारे पास सात का स्क्वायर।
ठीक है, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ छियानवे प्लस उनचास का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, या आप इसे लिख सकते हैं सात अंडर रूट पाँच। ये हमारे पास एल निकल के आई है। अब हम इसी फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं और क्षेत्रफल निकालते हैं। तो क्षेत्रफल होगा बच्चों शंकु का पाई, यानी कि बाईस बटे सात आर सात एल हमने अभी निकाली है सात अंडर रूट पाँच प्लस आर यानी कि सात, इस सात से ये सात गया, ये हो जाएगा बाईस। इन दोनों से आप सात बाहर कॉमन ले लेंगे, अंदर बचेगा अंडर रूट पाँच प्लस एक, ये हो जाएगा एक सौ चौवन अंडर रूट पाँच प्लस एक। ये क्या निकला आपके पास, सेंटीमीटर स्क्वायर। जो हमारा शंकु है उसकी संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल इतना है। ठीक है, तो हमारा पहला क्वेश्चन यही पूरा होता है। दूसरा हमसे पूछा हुआ है कि शंकु को काट कर निकाल लेने के बाद जो हमारे पास ठोस बचा है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। अब इसमें हम क्या करेंगे, शंकु का तो हमारे पास निकल गया, इसे हम निकाल लेंगे। अब निकालने का मतलब क्या है, जो हमारे पास ये घन है अगर हम इसका भी क्षेत्रफल निकाल लें तो इसके क्षेत्रफल में से शंकु का क्षेत्रफल निकाल लेंगे तो जो बचा हुआ है उसका क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन में हम क्या करेंगे बच्चों, शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा घन का क्षेत्रफल माइनस शंकु का क्षेत्रफल। घन का क्षेत्रफल क्या होता है, छः गुना भुजा स्क्वायर, यानी कि छः भुजा स्क्वायर यानी कि चौदह का स्क्वायर, और शंकु का हमने अभी निकाला है। ठीक है, इसको हम सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा एक सौ छियानवे, इसकी जब हम इसमें गुना करेंगे तो ये आ जाएगा ग्यारह छिहत्तर, और इसको भी हम अंदर गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ चौवन अंडर रूट पाँच माइनस एक सौ चौवन। ग्यारह सौ छिहत्तर से एक सौ चौवन जाएंगे तो बचेगा आपके पास एक हज़ार बाईस माइनस एक सौ चौवन अंडर रूट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये उस बचे हुए क्षेत्र का क्या होगा, क्षेत्रफल होगा, ठोस का क्षेत्रफल होगा जब हम इस घन में से इस शंकु को बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हमें सिर्फ ध्यान रखना है कि आकृति किस तरह से बनी हुई है, क्या हमें प्लस या माइनस करना है। अगर ये बाहर होती और तब पूछते तो हम इसमें इसको जोड़ देते, अब ये अंदर है और हमसे बचे हुए क्षेत्र का पूछा है तो इसलिए हमने इसमें से इसको माइनस कर दिया है। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ये आकृति दी हुई है, ये एक घन है जिसकी प्रत्येक भुजा की माप पाँच सेंटीमीटर है। इस घन के ऊपर ये एक अर्धगोलाकार आकृति बनी हुई है, ठीक है, और ये जो अर्धगोलाकार आकृति है इसका जो व्यास है वो है चार दशमलव दो सेंटीमीटर। अब हमसे पूछा है कि इस आकृति को जो मिलके ये संयोजन आकृति बनी है, इसके ये जो ब्लॉक बना है इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है। तो आप कैसे करेंगे, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? एक तो आप घन का निकाल लेंगे, ठीक है, और अर्धगोले का निकाल लेंगे, लेकिन उसमें ये वाला जो पार्ट है वो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये तो मिल गया है, ये सारा एरिया तो होगा उसमें, लेकिन अर्धगोले का जो नीचे सर्कल जो बना है उसका क्षेत्रफल नहीं होगा। तो हम कैसे करेंगे, पूरे घन का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल माइनस अर्धगोले का जो ये बॉटम पार्ट है इसको हम इसके क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये हमें क्या दिया, पाँच सेंटीमीटर भुजा दी गई है और ये हमें चार दशमलव दो सेंटीमीटर व्यास है ये यहाँ से यहाँ तक का, तो इसकी त्रिज्या क्या होगी, दो दशमलव एक सेंटीमीटर, ठीक है। तो अर्धगोले की त्रिज्या, अर्ध गोले की त्रिज्या और जो इसके नीचे व्यास बना है, इसके नीचे सॉरी वृत्त जो बना है उसकी भी त्रिज्या क्या होगी, व्यास की आधी होगी, तो वो होगी, दोनों बराबर होंगी, तो चार दशमलव दो बटे दो यानी कि दो दशमलव एक सेंटीमीटर। अब ये जो हमारा ब्लॉक बना है दोनों के संयोजन से, ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा बच्चों घन का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल माइनस अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल। इसे माइनस करेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे और इसको माइनस करेंगे। अब घन का क्षेत्रफल होता है छः गुना भुजा स्क्वायर, और भुजा कितनी इसमें हमारी पाँच, यानी कि पाँच का स्क्वायर, ठीक है, प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल क्या होता है टू पाई आर स्क्वायर. तो पहले हम फॉर्मूला लिख देते हैं, छः गुना भुजा स्क्वायर और इसका होता है टू पाई आर स्क्वायर, और अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, आधार किससे बनकर मिलता है, वृत्त से, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, वृत्त का क्षेत्रफल यानी कि पाई आर स्क्वायर. आर दोनों की बराबर होगी, तो छः गुना भुजा स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस, इसमें से हम बच्चों कॉमन लेंगे, क्या कॉमन ले सकते हैं इसमें से हम, पाई और आर कॉमन लेंगे, पाई आर, तो यहाँ बचेगा दो R, pi R square common ले लेंगे यहाँ से, तो यहाँ से बचेगा दो माइनस एक, ये हो जाएगा डेढ़ सौ माइनस पाई आर स्क्वायर ही बचेगा क्योंकि दो से एक गया एक। अब पाई का मान बाईस बटे सात, आर कितना है हमारे पास इक्कीस, मतलब दो दशमलव एक गुना दो दशमलव एक। अब बच्चों वैल्यू रखने के बाद इसे हमें क्या करना है, हल करना है। ये हो गया डेढ़ सौ बाईस बटे सात, ये इससे चला जाएगा पॉइंट पॉइंट तीन बार, जब आप इसे हल करोगे, हल करने पे आएगा बच्चों एक सौ तिरसठ दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, हमें जो आकृति दी हुई थी उसे देखा, एक हमारे पास घन है, दूसरा हमारे पास अर्धगोला है, अर्धगोले का व्यास दिया हुआ है, उससे हमने त्रिज्या निकाल ली। इस संपूर्ण आकृति का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे, उसमें हम घन का क्षेत्रफल जोड़ेंगे, अर्धगोले का क्षेत्रफल जोड़ेंगे और माइनस करेंगे जो अर्धगोला टच हो रहा है हमारे घन से और वो एक आकृति बना रहा है किसकी, वृत्त की, तो वृत्त के क्षेत्रफल को हम इसमें से माइनस कर देंगे। सारे हमारे पास फॉर्मूले हमें पता है, सबकी हमने वैल्यू रख दी, मान रख दी। जो अर्धगोले की त्रिज्या होगी वही वृत्त की त्रिज्या होगी। मान रखने के बाद हमने इसको हल किया, तो हल करने पर हमारा आया एक सौ तिरसठ दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये इस पूरे ब्लॉक का क्या होगा, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। बच्चों जरूरी नहीं कि आपको सिर्फ दो आकृतियाँ मिलाकर ही संयोजन आकृति बनाई गई हो, दो से ज़्यादा आकृति भी मिलाकर बनाई जा सकती है। जैसे हमें एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, ये एक खिलौना दिया हुआ है जो इस आकार का है। अब आकार में क्या-क्या दिया हुआ है, ये नीचे हमारा एक अर्धगोले की आकृति का है, ठीक है, ये बीच में हमारा बेलन है और ये हमारा शंकु है। हमें इनकी माप दी हुई है कि ये जो बेलन है, बेलन की जो ऊंचाई है वो तेरह सेंटीमीटर है और जो शंकु की ऊंचाई है वो बारह सेंटीमीटर है। इसके अलावा जो ये बेलन है हमारा, इसकी त्रिज्या दी हुई है पाँच सेंटीमीटर। अब जो बेलन की त्रिज्या होगी वही इस अर्धगोले की भी त्रिज्या होगी और वही इस शंकु की भी त्रिज्या होगी, क्योंकि इनका आधार कैसा है, बिल्कुल एक है, ठीक है। तो इसकी भी त्रिज्या कितनी होगी हमारी, पाँच सेंटीमीटर होगी। अब हमें इसका सारे जो हमारे पास ये जो खिलौना है इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास शंकु है उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेंगे, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे और अर्धगोले का क्षेत्रफल निकालेंगे। तीनों को हम जोड़ देंगे तो हमारे पास पूरी आकृति का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। तो हल करेंगे इसे। खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा बच्चों शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस बेलन का और प्लस अर्धगोले का। अब ऐसा मुश्किल ही होता है कि किसी क्वेश्चन में वो शंकु दे और शंकु के साथ में वो तिर्यक ऊंचाई हमें दे दे, ज़्यादातर क्या होता है हमें वो निकालनी पड़ती है। अब इसमें हमारी ये एक समकोण त्रिभुज बनेगा, ये पाँच सेंटीमीटर है, ये भी और ये भी, क्योंकि दोनों क्या है त्रिज्या है, और ये बारह इसकी ऊंचाई है, यानी कि ये हमारी बारह है, तो हम इससे एल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम एल निकाल लेते हैं। तो एल स्क्वायर बराबर, एल बराबर होगा बच्चों अंडर रूट एच स्क्वायर, यानी कि बारह का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा अंडर रूट एक सौ चवालीस प्लस पच्चीस, यानी कि अंडर रूट और अंडरूट से इसको बाहर करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास तेरह सेंटीमीटर। ठीक है, अब इसमें हम इनके फॉर्मूले रखते हैं। शंकु का क्षेत्रफल होता है पाई आर एल, बेलन का क्षेत्रफल क्या होता है टू पाई आर एच, और प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर. अब इसमें से हम क्या कॉमन लेंगे, एक तो पाई कॉमन आ जाएगा, आर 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 कॉमन आ जाएगा, यहाँ बचेगा एल, यहाँ बचेगा दो एच और यहाँ बचेगा हमारे पास आर। मान रख देते हैं, पाई का मान बाईस बटे सात, आर कितनी है बराबर है तीनों की, पाई का सॉरी ये है हमारे पास पाँच, एल हमने निकाला तेरह, दो गुना एच, एच ये किसकी एच है हमारे पास, बेलन की एच है यानी कि तेरह और प्लस आर पाँच। इसे हल करेंगे, बाईस बटे सात गुना पाँच ये हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस प्लस पाँच, इसे आप इसमें जोड़ेंगे ये हो जाएगा अट्ठारह प्लस छब्बीस चौंतीस। जब आप इसे और आगे हल करेंगे तो हल करने के बाद जो आपका आंसर आएगा इसमें वो आएगा बच्चों सात सौ सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, मैंने क्या करा इसमें, इसका सारे डायरेक्ट फॉर्मूला रख के एकदम इसको सॉल्व कर लिया। आप इसको अलग-अलग भी सॉल्व कर सकते हैं कि पहले आप निकालेंगे शंकु का क्षेत्रफल, ठीक है, इसे आप अलग हल करेंगे, फिर बेलन का क्षेत्रफल इसे अलग हल करेंगे, फिर आप अर्धगोले का क्षेत्रफल इसे अलग हल करेंगे, फिर इन दोनों को आप जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद भी जब आप इसको हल करोगे तो आपका आंसर यही आएगा। ठीक है, क्या है इसका, ये जो पूरा खिलौना है जिसमें हमारा शंकु, बेलन और अर्धगोला है, उसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा सात सौ सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बच्चों आज के लेक्चर में हमने सीखा कि जो संयोजन आकृति होती है उनका हम क्षेत्रफल कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, आकृति संयोजन कोई सी भी हो सकती है, शंकु बेलन के साथ हो सकती है, अर्धगोले के साथ हो सकती है, या फिर एक आकृति के अंदर भी दूसरी आकृति हो सकती है, या दो से ज़्यादा आकृति भी आपस में मिलकर कोई और आकृति बना सकती है। तो हमें सारी आकृति के अलग-अलग क्षेत्रफल के फॉर्मूले अगर पता है तो हम बहुत आसानी इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। सिर्फ आपको ध्यान ये रखना है कि कौन से भाग के क्षेत्रफल को हमें जोड़ना है और कौन से भाग के क्षेत्रफल को हमें माइनस करना है। ठीक है बच्चों, आपको ये टॉपिक समझ में आएगा, आया होगा। बाकी आप इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, आप एक्टिव मैथ बुक को भी रेफर कर सकते हैं चित्रा पब्लिकेशन की। क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करें, कैलकुलेशन अच्छी होगी और आपको ये सारे कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे जो हमारी संयोजन आकृति होती है उनका आयतन हम कैसे निकाल सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.